Thana Tarwa के हत्या का प्रयास और धमकी देने वाले तीन अभियुक्तों के विरुद्ध गैंगेस्टर ऐक्ट के तहत की गई कार्रवाई। दिनांक 20 दस 2022 को वादी मुकदमा अनिल कुमार सिंह पुत्र रामचंद्र सिंह साकिन बीबीपुर Thana Tarwa जनपद azamgarh द्वारा थाना स्थानीय पर शिकायत किया गया कि अभियुक्त सत्यम उर्फ रिशु यादव पुत्र रमेश यादव साकिन बगरा Thana Tarwa जनपद azamgarh और दो अज्ञात व्यक्तियों द्वारा वादी के लड़के रिक्की सिंह को जान से मारने की नीयत से असलहे से फायर किया गया, जिससे वादी का लड़का गंभीर रूप से घायल हो गया और जाते समय गाली गलौज और जान से मारने की धमकी दिए, जिसके आधार पर थाना स्थानीय पर मुकदमा पंजीकृत किया गया। विवेचना के दौरान उपरोक्त मुकदमे में राहुल यादव पुत्र महेश यादव साकिन करंजी हरिहर थाना भुड़कुड़ा जनपद गाजीपुर और पीयूष सिंह पुत्र अरविंद सिंह साकिन भुड़कुड़ा थाना भुड़कुड़ा जनपद गाजीपुर का नाम प्रकाश में आया। दिनांक तेईस दस दो हजार बाईस को उप निरीक्षक कैलाश सिंह यादव Thana Tarwa जनपद azamgarh द्वारा मुखबिर खास की सूचना पर गिरफ्तारी करने जाते समय अभियुक्त सत्यम यादव और राहुल यादव द्वारा पुलिस पार्टी पर जान से मारने की नीयत से अवैध असलहे से फायर किए। सत्यम यादव मौके से जान बचाकर भाग गया और पुलिस पार्टी द्वारा अभियुक्त राहुल यादव को मौके से गिरफ्तार कर अभियुक्त के कब्जे से एक तमंचा 315 बोर और एक अदद जिंदा कारतूस बरामद कर गिरफ्तार किया गया। वादी मुकदमा उप निरीक्षक कैलाश सिंह यादव के फर्द के आधार पर थाना स्थानीय पर मुकदमा अपराध संख्या दो सौ नवासी बटा बाईस धारा 307 भारतीय दंड विधान बनाम सत्यम यादव उर्फ रिशु यादव पुत्र रमेश यादव साकिन बघरा Thana Tarwa जनपद azamgarh, राहुल यादव पुत्र महेश यादव साकिन करंजी हरिहर थाना भुड़कुड़ा जनपद गाजीपुर और मुकदमा अपराध संख्या दो सौ नब्बे बटा बाईस धारा तीन बटा पच्चीस आर्म्स एक्ट बनाम राहुल यादव पुत्र महेश यादव साकिन करंजी हरिहर थाना भुड़कुड़ा जनपद गाजीपुर के पंजीकृत किया गया। दिनांक सात नौ दो हजार उन्नीस को वादी मुकदमा रविंद्रनाथ यादव पुत्र रामकरण यादव साकिन उचहुआ Thana Tarwa जनपद azamgarh की सूचना के आधार पर मुकदमा अपराध संख्या एक सौ छह बटा उन्नीस धारा तीन सौ बावन, पाँच सौ चार, पाँच सौ छह, चार सौ सत्ताईस भारतीय दंड विधान बनाम सत्यम यादव उर्फ रिशु यादव पुत्र रमेश यादव साकिन बघरा Thana Tarwa जनपद azamgarh पंजीकृत किया गया। दिनांक पंद्रह सात दो हजार बीस को वादिनी मुकदमा मंजू देवी पत्नी रविशेष यादव साकिन बघरा अव्वल Thana Tarwa जनपद azamgarh की तहरीरी सूचना के आधार पर थाना स्थानीय पर मुकदमा अपराध संख्या एक सौ सात बटा बीस धारा एक सौ सैंतालीस, चार सौ पैंतीस, पाँच सौ छह, चार सौ सत्ताईस भारतीय दंड विधान बनाम सत्यम यादव उर्फ रिशु यादव पुत्र रमेश यादव साकिन बघरा अव्वल Thana Tarwa जनपद azamgarh के विरुद्ध पंजीकृत कर वाद विवेचना आरोप पत्र माननीय न्यायालय प्रेषित किया गया।
दिनांक 12 नौ 2022 को वादी मुकदमा दिनेश राम साकिन लोकईपुर बघरा Thana Tarwa जनपद Azamgarh की सूचना के आधार पर मुकदमा अपराध संख्या दो सौ सत्तावन बटा बाईस धारा तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार, पाँच सौ छह भारतीय दंड विधान और तीन एक द तीन एक ध तीन दो पाँच का एस सी एस टी एक्ट बनाम सत्यम यादव उर्फ रिशु यादव पुत्र रमेश यादव साकिन बघरा अव्वल Thana Tarwa जनपद Azamgarh विरुद्ध पंजीकृत कर वाद विवेचना आरोप पत्र माननीय न्यायालय प्रेषित किया गया, जो विचाराधीन माननीय न्यायालय है। Thana Tarwa की सूचना और थाना स्थानीय के अभिलेखों के अवलोकन से ज्ञात हुआ कि अभियुक्त सत्यम उर्फ रिशु यादव पुत्र रमेश यादव साकिन बघरा Thana Tarwa और दूसरे राहुल यादव पुत्र महेश यादव साकिन करंजी हरिहर थाना बुड़कुड़ा जनपद गाजीपुर और तीसरा पीयूष सिंह पुत्र अरविंद सिंह साकिन बुड़कुड़ा थाना बुड़कुड़ा जनपद गाजीपुर का एक सुसंगठित गिरोह है, जिसका सरगना सत्यम यादव उर्फ रिशु यादव है, जो अपने साथियों के साथ मिलकर आर्थिक, भौतिक और दुनियावी लाभ के लिए गाली गलौज और जान से मारने की धमकी देना और हत्या के प्रयास जैसे जघन्य अपराध कारित करता है, जिसका समाज में स्वच्छंद रूप से विचरण करना जनहित में ठीक नहीं है। इसी क्रम में आज दिनांक छह चार दो हजार तेईस को जिलाधिकारी Azamgarh द्वारा अनुमोदित गैंग चार्ट और थानाध्यक्ष Tarwa के प्रार्थना पत्र के आधार पर थाना स्थानीय पर मुकदमा अपराध संख्या बयासी बटा तेईस धारा तीन एक यूपी गैंगेस्टर ऐक्ट बनाम सत्यम उर्फ रिशु यादव पुत्र रमेश यादव, राहुल यादव पुत्र महेश यादव और पीयूष सिंह पुत्र अरविंद सिंह साकिन भुड़कुड़ा थाना भुड़कुड़ा जनपद गाजीपुर के विरुद्ध पंजीकृत किया गया, जिसकी प्राथमिक विवेचना उप निरीक्षक कैलाश सिंह यादव द्वारा की जा रही है। और मुकदमा अपराध संख्या बयासी बटा तेईस धारा तीन एक यूपी गैंगेस्टर ऐक्ट की कार्रवाई की गई है।